खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP news को सब्सक्राइब कीजिए।
बड़ा सवाल, क्या दिल्ली में जंगल राज है? दिल्ली में सरकार चलाने वाली पार्टी aam aadmi पार्टी तो यही कह रही है। आपको ये कहने का मौका इसलिए मिल रहा है क्योंकि दिल्ली पुलिस केजरीवाल को नहीं, केंद्र सरकार को रिपोर्ट करती है। राजनीतिक बयानबाजी अपनी जगह है, लेकिन ये सोचने की जरूरत है कि दिल्ली का हाल क्या है। कोई भी कहीं भी कभी भी लूट का शिकार हो रहा है।
हम इस समय दिल्ली के कमला नगर के ई ब्लॉक में खड़े हैं। यह जो आप सामने सफ़ेद रंग की रिट्स कार देख रहे हैं, ये मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट की कार है और ये जो सफ़ेद रंग का घर आप देख रहे हैं उन्हीं का घर है। कल रात लगभग आठ साढ़े आठ के बीच में एमएम साहब अपनी वाइफ और एक रिश्तेदार के साथ घर से बाहर निकले थे और वो कुछ दूर ही चले थे। यहाँ आप देख सकते हैं, जब वो इधर यहाँ चौराहे पर पहुँचे तो अचानक ही उनके मोबाइल पर एक फ़ोन आया। वो फ़ोन पर बात करते हुए आगे बढ़ रहे थे कि अचानक से एक बाइक पर सवार दो युवक उनके नज़दीक आए और उनके कान से फ़ोन छीनकर ले गए। अचानक ही फिर मामले की जानकारी पुलिस को दी गई और आप ये देख सकते हैं कि पुलिस वाले भी यहाँ पर इस समय मौजूद हैं। ये वारदात कल रात आठ साढ़े आठ बजे के बीच में हुई थी और अभी पुलिस यहाँ पर सीसीटीवी फुटेज खंगालने आई है। पुलिस सूत्रों का कहना है कि यहाँ आसपास जितने भी गलियाँ हैं और जितने भी सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं सभी की फुटेज खंगाली जा रही है, क्योंकि पुलिस पर भी इस चीज़ का दबाव है कि आखिर पीछे चार पाँच दिनों में बात करें तो ये दूसरी हाई प्रोफाइल स्नैचिंग की घटना है नॉर्थ दिल्ली के इलाके में ही। यहाँ पर शनिवार को भी पी
सवाल ये उठता है कि दिल्ली में आखिर जंगलराज के आरोप क्यों लग रहे हैं, क्यों यहां अपराधियों के मन में कानून का खौफ नहीं बचा है? ये जानने के लिए हमारे संवाददाताओं ने उन लोगों से बातचीत की जो दिल्ली में झपटमारी, लूटपाट या ऐसी ही किसी वारदात के शिकार हुए हैं। दिल्ली की रहने वाली यति शर्मा की, जिनके साथ इसी महीने 9 अक्टूबर को उस्मानपुर थाने के पास फोन स्नैचिंग की कोशिश हुई, बदमाशों ने बुरी तरह से मारा पीटा, लेकिन इसके बाद पुलिस ने जो किया उसे यति अभी तक नहीं भूल पाई है।
दिल्ली में झपटमारी एक बहुत ही बड़ी परेशानी बन चुकी है, जिसकी वजह से आम जनता बेहद परेशान है। हमारे साथ इस समय एक ऐसी पीड़िता है जिनके साथ पहले तो झपटमारों ने काफ़ी मारपीट करी और उनके साथ झपटमारी का प्रयास करा, लेकिन जब इन्होंने हिम्मत करके एक झपटमार को पकड़ लिया और पुलिस के हवाले दिया तो पुलिस का भी बर्ताव इनसे बहुत ही बुरा रहा। आइए बात करते हैं इनसे। जी, क्या नाम है आपका?
यति शर्मा।
यति जी।
हाँ जी।
तो ये कब की बात है?
ये नौ सितंबर की बात है। हाँ जी।
अच्छा, क्या हुआ था आपके साथ?
हम रामलीला डेली जाते थे क्योंकि मम्मी वहाँ पे थी, तो हम झूले झूलने के हिसाब से जाते थे। उस दिन भीड़ बहुत ज़्यादा थी वहाँ पे, गैदरिंग बहुत ही ज़्यादा थी क्योंकि कुछ प्रोग्राम था वहाँ पे लेडीज़ का। तब दो मिनट रामलीला ग्राउंड, शास्त्री पार्क, उस्मानपुर थाने के बिल्कुल सामने।
किस किस जगह की बात है?
वहाँ की बात है ये। मैं अपने घर जा रही थी, दो मिनट की दूरी पे था, तो स्कूटी से मैं अपनी कज़न को लेके घर जा रही थी। वहाँ पे दो तीन लड़के तीन लड़के थे वो बाइक पे, हीरो होंडा की बाइक थी। वो तीनों मेरी कज़न के साथ मुझे लगा कि बदतमीजी कर रहे हैं, उसके प्राइवेट पार्ट पे मार रहे हैं। जब मैंने टर्न होकर देखा उसको कि वो कर क्या रहा है, वो उसके हाथ से फ़ोन छीनने की कोशिश कर रहा था कि किसी तरह फ़ोन छोड़ छेड़ छोड़ दे। उसके बाद जब मैंने उसको लाते मारी कि किसी तरह ये हटे और मैं यहाँ से निकलूँ, जाओ अपनी जान बचा के जाओ यहाँ से, क्योंकि वहाँ उस टाइम और बिल्कुल थाने के सामने हुआ, उस्मानपुर थाने के सामने, कोई ऑन ड्यूटी होते हैं, सबको पता है कि रामलीला का प्रोग्राम है, तो पुलिस को ड्यूटी देनी चाहिए थी उस रोड पे, कोई भी नहीं था, पूरा रोड सुनसान था। उसको मैं चलते चलते, वो अपनी बाइक चला रहा था, मैं अपनी स्कूटी पे, हम लोग चलते चलते लड़ाई कर रहे हैं। मेरे को ये था किसी तरह बस ये छोड़ दे हमें, छोड़ दे बस ये, उसने नहीं छोड़ा। उसके बाद जब हम लोग आगे जाके मेरी स्कूटी बैलेंस नहीं कर पाई, हम दोनों गिर गए, मेरी कज़न भी और मैं भी। वो बदरपुर की वजह से और रोडियो की वजह से वो स्पीड में नहीं लेकर आ पाए अपनी बाइक को। उसको ये था कि लड़कियां हैं क्या कर लेंगी, लोगों की सोच होती है लड़कों की कि लड़कियां कुछ नहीं कर सकती। उसके जब हम गिरने के बाद मैंने सिर्फ अपनी कज़न को बोला कि तू यहीं रुक, मैं अभी आ रही हूँ। तब मैंने उसके पीछे जितनी जान थी मैं अपनी जान लगा के, पूरी जान लगा के भागा और मैंने उसको आगे जाके पकड़ा भी। उसकी बनियान फटी हुई थी तो उसको बनियान को मैंने अपने हाथ में से लॉक कर लिया था और कस के हाथ बांध लिया था अपना कि अगर मैं जहां भी गिरूंगी मेरे साथ गिरेगा। उसने एक सेकंड के लिए बाइक नहीं रोकी कि लड़की है कुछ तरह से खा लेता, नहीं, वो चलता जा रहा था, मैं भागे जा रही थी, जितनी स्पीड में बाइक भाग रही थी उतनी स्पीड में मैं भाग रही थी।
फिर आपने जैसे उसको पकड़ लिया था, उसके बाद फिर पुलिस को भी कॉल करी, फिर पुलिस का क्या आगे रहा?
पुलिस तो है ही ऐसी, पुलिस तो इन लोगों का साथ देती है, इनको सपोर्ट करती है, तभी इन लोगों की इतनी हिम्मत बनती है कि बिल्कुल ही रोड पे।
नहीं, उस दिन का आपका क्या तजुर्बा रहा, मतलब पुलिस कॉल करने के बाद क्या रहा?
पुलिस ने मेरी कोई हेल्प नहीं करी, वो तो बोल रहे थे कि हमारा काम चोरों को ले जाना है, आप लोगों को नहीं, आप खुद आओ अपने आप। और वो बहुत दूर था जहाँ पे मैंने उसको पकड़ा था चोर को, वहां से पुलिस स्टेशन बहुत ही दूर था।
और ये रात को किस, किस समय की बात थी?
ये दस बजे के आसपास की बात है, दस साढ़े दस के बीच की बात है ये।
तो दिल्ली की नागरिक है यति शर्मा, सुना आपने उनको। और हम आपको बता दें कि दिल्ली में स्नैचिंग की वारदात बहुत आम बात हो गई है, चाहे आम हो या खास, लुटेरे किसी को भी नहीं बख्शते। तेईस सितंबर की रात ओखला फेज टू में एक न्यूज चैनल की एंकर राधिका के साथ लूटपाट की वारदात हुई थी। बाइक पर सवार दो बदमाश राधिका का फोन छीनकर भागे थे। इस घटना के बाद से राधिका को रात में अकेले सफर करने में डर लगता है।
दिल्ली में अपराधियों के हौसले इतने बुलंद हो चुके हैं कि कानून का खौफ उनके अंदर से खत्म होता जा रहा है। आए दिन दिल्ली के किसी न किसी इलाके से स्नैचिंग की वारदात आपको सुनने को मिल जाएगी। ऐसी एक वारदात हुई थी तेईस सितंबर को ओखला के फेज टू में, और हम उसी जगह उसी जगह पे एग्जैक्ट वही लोकेशन है जहां पर हम खड़े हैं, जहां पर उस वारदात को अंजाम दिया गया था। और एक महिला पत्रकार थी जिनके साथ ये वारदात हुई, जिन महिला पत्रकार के साथ ये ये घटना हुई, ये वारदात हुई, वो हमारे साथ खुद मौजूद है। राधिका जी हमारे साथ मौजूद है। राधिका जी, तेईस सितंबर को आपके साथ क्या हुआ था?
अनुराधा जी, सबसे पहले तो मैं शुक्रिया करना चाहूँगी कि आज 23 सितंबर को 20 दिन हो चुके हैं, लेकिन 20 दिन की बात करें, इतने दिनों में अब तक मुझे ये नहीं पता कि मेरा मोबाइल कहाँ है। हाल ही में मोदी जी के भतीजे की बात करूँ तो कहने का मतलब हुआ कि बेटियों के साथ दो प्रकार के काम पुलिस या सरकार क्यों कर रही है, या यूं कहें कि पुलिस या जो प्रशासन है वो दो प्रकार के काम क्यों कर रही है। अब मैं ये कहना चाहूंगी, मोदी जी की भतीजी का फोन 12 घंटे के अंदर दूसरे ही दिन यानी सोनीपत से उन चोरों को पकड़ लिया जाता है, जबकि मुझे आज 23 से अब तक 20 दिन हो चुके हैं। मैंने एफआईआर दर्ज करवा दी, सीसीटीवी फुटेज दे दिए, चोरों के सबूत दे दिए, लेकिन अब तक जो पुलिस है वो मुझे अब तक ये नहीं बता पाई कि मेरा फोन कहाँ है।
देश की राजधानी जो है वो एक स्नैचिंग कैपिटल बनती जा रही है। कहीं भी कोई भी लूट का शिकार हो जाता है। दिल्ली में बदमाशों के लिए जान की कोई कीमत नहीं है। अगर किसी ने लूट का विरोध किया तो वो गोली चलाने से भी नहीं हिचकते। दिल्ली के ज्योति नगर इलाके के रहने वाले राजुल सिंघल के साथ भी ऐसा ही हुआ। 16 सितंबर की रात करीब 9 बजे राजुल सिंघल अपनी इलेक्ट्रॉनिक शॉप से घर वापस लौट रहे थे। राजुल घर के बाहर ही पहुंचे थे कि बाइक सवार बदमाशों ने उनसे नोटों भरा बैग छीनने की कोशिश की। राजुल ने जब विरोध किया तो बदमाशों ने गोली मारकर उनकी हत्या कर दी।
16 सितंबर की रात करीब 9 बजे के आसपास राजुल सिंघल अपनी इलेक्ट्रॉनिक शॉप को बंद कर कर अपने घर पहुंचे थे। अभी दरवाजे पर ही पहुंचे थे कि तभी दो बाइक सवार बदमाश पीछा करते हुए यहां पर आते हैं और राजुल सिंघल के पास जो कैश भरा बैग था उसे छीनने की कोशिश करते हैं और जब राजुल सिंघल इस बात का विरोध करते हैं तो बदमाश उनके ऊपर गोली चला देते हैं और उसके बाद यहां से फरार हो जाते हैं। परिवार वाले जब गोली की आवाज़ सुनते हैं तो यहाँ पर बाहर जब निकल कर आते तब तब देखते हैं कि जो राजुल है वो स्कूटी के नीचे पड़े हैं। उनका एक पैर स्कूटी के नीचे था, एक ऊपर था और जब उन्हें पास के अस्पताल ले जाया गया तो डॉक्टर ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। शुरुआती तफ्तीश में पुलिस को ऐसा भी शक था कि हो सकता है कोई आपसी रंजिश के चलते इस वारदात को अंजाम दिया गया हो, लेकिन अब तक की जांच में पुलिस को यही लगता है कि ये बदमाश लुटेरे थे और इन्होंने जब लूट की कोशिश करी और राजुल सिंघल ने इसका विरोध किया तो उन्होंने गोली चलाई और यहां से फरार हो गए।